सो हेलो गाइस, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। तो जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल पे देखा कि गलत कहते हैं लोग कि तीस दिन में English बोलना नहीं सीख सकते। तो गाइस मैं आप लोगों को गारंटी देता हूँ तीस दिन क्या आप पच्चीस दिन में भी English बोलना सीख सकते हो। लेकिन आपको करने हैं सिर्फ और सिर्फ दो काम। पहला काम, आपको ये वीडियो पूरा देखना है। आप जब ये वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको पाँच स्टेप्स पता चलेंगे, उन पाँच स्टेप्स को फॉलो करना है तीस दिन तक। अगर आपने तीस दिन तक ये स्टेप्स फॉलो कर ली तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आप तीस दिन के अंदर ही English बोलना सीख जाओगे। और अगर आपको यकीन नहीं है तो आप एक काम कीजिए, मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी दबाना, ठीक है। और अब, अब इसके बाद में तीस दिन तक जो भी स्टेप मैं बताऊंगा उनको फॉलो करना। अगर वो स्टेप्स आपके लिए काम नहीं करती है तो आप तीस दिन के बाद में आना और मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और वीडियो को भी डिसलाइक कर देना, आप सारे के सारे वीडियोस डिसलाइक कर देना, लेकिन पांचों स्टेप्स को आपको फॉलो करना पड़ेगा तीस दिन तक, ठीक है। चलिए अब मैं आप लोगों को बताता हूँ पहला स्टेप। तो पहले स्टेप को बताने से पहले मैं आप लोगों को एक छोटी सी बात और बता देना चाहता हूँ कि पहला ही स्टेप है जो कि थोड़ा सा बड़ा है, बाकी सारे स्टेप्स बहुत ही छोटे हैं, तो आपको सारे स्टेप्स देख करके ही जाने हैं। तो पहले स्टेप का पहला पॉइंट जो है वो है बेसिक यूज, यानी कि आपको he she it that this I you we they these those ये सब सीख लेने हैं। और इसके बाद में आपको सीखना है basic verb is am are was were will shall has have had. आपने बचपन में कई बार ये सब सीखे होंगे, अगर आपको आते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर आपको नहीं आते हैं तो आप दोबारा से मेरे चैनल पे जाकर के सीख सकते हो। इसके बाद में थर्ड पॉइंट जो है, थर्ड पॉइंट का डिस्कस करते हैं। इसमें आपको सीखना है टेंस, यानी कि टेंस जो आपको पता है कि टेंस होते हैं तीन, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, यानी कि present tense, past tense, future tense. इसके बाद में आपको टेंस के पार्ट सीखने हैं, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से लेकर के फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस तक। इसके बाद में आपको सीखने हैं सेंटेंसेस। तो सेंटेंसेस जो होते हैं वो होते हैं पांच, assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence, optative sentence और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस। तो ये पांच होते हैं जिनमें से आपको सिर्फ और सिर्फ थर्ड वाला सीखने की जरूरत है, यानी कि इंपरेटिव सेंटेंस, क्योंकि आप असर्टिव सेंटेंस यानी कि सिंपल और नेगेटिव, असर्टिव का मतलब होता है सिंपल और नेगेटिव, ये आप जब टेंस सीखते हैं तभी सीख लेते हैं। इंटरोगेटिव सेंटेंसेस भी आप तभी सीख लेते हैं जब टेंस सीखते हैं। इसके बाद में इंपरेटिव सेंटेंस जो है उसको सीखने की जरूरत पड़ती है, और ऑप्टेटिव सेंटेंस और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस ये जो होते हैं ये एडवांस लेवल में आते हैं, तो इनको सीखने की अभी फिलहाल में आपको जरूरत नहीं है। जब आप नॉर्मली English बोलना सीख जाओगे तब आप एडवांस English सीखने के लिए इनको सीख लेना है। इसके बाद में बढ़ते हैं चौथे पॉइंट की तरफ। तो चौथा पॉइंट जो है वो आपको सीखना है मॉडल्स, यानी कि आपको मैं बता देता हूँ मॉडल्स जो होते हैं वो थर्टीन होते हैं, जैसे कि may, might, can, could, should, must, ought to, will, shall, would, और इसके अलावा नीड, और इसके अलावा एक होता है डेयर। तो आपको सिर्फ और सिर्फ मेन सीख लेने हैं, जिसकी may, might, can, could, should, must और टू, ये सब आप इतने सीख लेंगे। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर फिफ्थ की तरफ। तो पॉइंट नंबर फिफ्थ जो है उसमें आपको प्रीपोजिशंस की वोकैब सीखनी है, यानी कि प्रीपोजिशंस जो होती हैं उनको डिटेल में ना सीख करके सिर्फ और सिर्फ आपको मीनिंग्स सीख लेनी है, ठीक है। इसके बाद में आप इंटरमीडिएट यूजेस सीख लेना। ये कुछ इंटरमीडिएट यूजेस हैं जैसे कि लेट और अलाउ। English के तीन स्टेप्स होते हैं, पहला बेसिक, दूसरा इंटरमीडिएट, तीसरा एडवांस। और ये जो होते हैं लेट, अलाउ, देयर, ये तीनों ही बहुत ही ज़्यादा यूज किए जाते हैं, चाहे वो बेसिक हो, चाहे इंटरमीडिएट हो और चाहे एडवांस English हो। तो इनको भी आपको सीख लेना है। आप मेरे चैनल से भी सीख सकते हैं या फिर आप कहीं से भी सीख लीजिए। इसके बाद में आपको मैं बताता हूँ सेवन्थ पॉइंट, और सेवन्थ पॉइंट जो है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। आपको इंट्रोडक्शन सीख लेना है। इंट्रोडक्शन सीखना नहीं होता है, ये याद करना है। मैनर्स याद करने हैं, ग्रीटिंग्स याद करने हैं, last day, daily routine, telling time, ये सेवन्थ पॉइंट जो है आपको याद करना पड़ेगा। इसको आप मेरे चैनल से भी याद कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद में अब आइए बढ़ते हैं सेकेंड स्टेप की तरफ।
तो स्टेप टू में record your voice and listen yourself दिया हुआ है, यानी कि आपको अपनी ही आवाज़ को रिकॉर्ड करके सुनना है। तो आप अब आप सोच रहे होगे यार मैं क्या रिकॉर्ड करूँ और क्या सुनूँ। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है कि आपको पॉइंट नंबर सेवेंथ जो है इसमें इंट्रोडक्शन याद करना पड़ेगा, last day daily routine आपको याद करना पड़ेगा। तो जब आपको ये चीज़ें याद हो जाती है तो आप इन्हीं को रिकॉर्ड कीजिए और इन्हीं को सुनिए, जिससे कि आपको तीन फायदे होंगे। पहली तो फ्लुएंसी बढ़ेगी, दूसरा आपको अपनी ही गलतियाँ पता चलेंगी जिनको आप सुधार सकते हो, और तीसरा जो पॉइंट है वो आपकी लिसनिंग स्किल यानी कि सुनने की क्षमता जो होगी वो बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव होगी। इसके अलावा मैं आप लोगों को एक सजेशन और देता हूँ, लिसनिंग स्किल बढ़ाने के लिए आप लोग यूट्यूब जब भी यूज करते हो तो वहाँ पे आप स्पीड बढ़ा करके वीडियो देखिए, आपकी लिसनिंग स्किल बहुत ही मजबूत हो जाएगी। तो अब हम बात करते हैं स्टेप नंबर थ्री की, और स्टेप नंबर थ्री जो है उसमें चैट ओनली इन English करना है। जब भी आप लोग फेसबुक यूज करते हैं, फेसबुक पे आप लोग चैटिंग तो करते ही होंगे, Whatsapp यूज करते हैं, Whatsapp पे आप लोग चैटिंग तो करते ही होंगे। जब भी आप लोग चैट करें फेसबुक पे या Whatsapp पे तो आप सिर्फ और सिर्फ English में ही चैट करें, ठीक है। इसके अलावा आप लोग एक काम और कर सकते हो कि जो भी आप लोग चैट करोगे या फिर उस तरफ से जो भी मैसेज आएगा वो आपको कम से कम इतना तेज़ पढ़ लेना है कि आपके कानों को तो सुनाई दे, जिससे कि क्या होगा कि दो फायदे होंगे। एक तो आपकी रीडिंग स्किल मजबूत हो जाएगी, दूसरी आपकी जुबान पे सेंटेंसेस चढ़ जाएंगे, जिससे जब भी आप नेक्स्ट टाइम बोलोगे किसी से English तो आपके जुबान से तुरंत ही सेंटेंस निकल आएगा। इसके अलावा गाइस कई लोग आप में से सोच रहे होंगे मैं चैटिंग किससे करूं, कोई भी पार्टनर ही नहीं है। तो पार्टनर ढूंढने के लिए मैं आपका एक फ़ायदा करवा सकता हूं, लेकिन आपको वीडियो लास्ट तक देखना होगा, ठीक है। तो जब भी आप लोग फेसबुक पे या Whatsapp पे रहते हैं तो आप लोग सोचते हैं कि कोई मिल जाए, आप समझ गए होंगे कि कोई मिल जाए क्या है, तो उसके लिए मैं आपका फ़ायदा करवा सकता हूँ इस वीडियो के लास्ट में। अब बढ़ते हैं फोर्थ स्टेप की तरफ, और फोर्थ स्टेप जो है वो लिसन English है, यानी कि आपको English सुनना है। अब ये मत सोच लीजिएगा कि आप English में न्यूज़ सुनने लगो, यार ये लोग सजेस्ट करते हैं कि English में न्यूज़ सुनो, English में मूवीज़ देखो, आपको समझ में नहीं आएगी। अगर आप एडवांस लेवल पे है तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगी, अगर आप इंटरमीडिएट लेवल पे है तो आपको नॉर्मली समझ में आएगी, लेकिन अगर आप बेसिक लेवल पे है तो ये चीज़ें आप देखने की कोशिश मत करो, गलत बताते हैं लोग, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ ऐसे वीडियोज़ देखने हैं जैसे कि मैं आप लोगों को सजेस्ट करता हूँ, कार्टून देखिए, ठीक है। इंडियन लोगों के बीच में English में जो कॉन्वर्जेशन होते हैं यूट्यूब पे जाकर के वो देखिए, वो आपको समझ में आएंगे, यानी कि जो English में इंडियन लोग बात करते हैं वो आप वो लोग वो चीज़ें देखिए, ग्रुप पे ज्वाइन कर लीजिए। मैं आप लोगों को ग्रुप ज्वाइन करना भी सिखाऊंगा जिसमें आप लोगों को पार्टनर भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो आपको वीडियो के लास्ट तक देखना है, ठीक है। आप लोग क्या कर सकते हो, Whatsapp पे ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। मैं आप लोगों को सिखा दूंगा कि ग्रुप कैसे ज्वाइन करते हैं। वहाँ पे आपको 200 अ, से ऊपर लोग मिल जाएंगे जो कि आपसे English में बात करने के लिए, आपसे English में बात करना चाहते होंगे और वो भी English की प्रैक्टिस करने के लिए ही आए होंगे। आप वहाँ पे सिर्फ उनसे चैटिंग ही नहीं कर सकते हैं, बाकी फ़ोन पर भी बात कर सकते हैं। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखते रहिए, मैं लास्ट में आपको एक स्टेप बताऊंगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद में फिफ्थ स्टेप की तरफ बढ़ते हैं और फिफ्थ स्टेप में आप लोग जाएंगे तो यहाँ पे करना है आपको Speak English. अब Speak English के लिए भी आपको पार्टनर ढूंढने की जरूरत पड़ेगी, यार मैं किसको बोलूँ, किसको मैं सुनाऊँ English. तो आपको करना क्या है, अब मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताता हूँ कि आपको ऐसा ग्रुप ज्वाइन करना है जिसमें सिर्फ और सिर्फ English की प्रैक्टिस के लिए लोग आते हों, और वहाँ पे आपको 200 से ज़्यादा Whatsapp नंबर्स भी मिल जाते हैं। अब उसमें कोई का नंबर भी मिल सकता है आपको, समझ रहे हो ना, ठीक है। तो अब आपको सजेस्ट करता हूँ ये वीडियो जो आप देख रहे हो ना आप यहाँ पे कि how to join WhatsApp group for English practice. तो अब हम बात करते हैं स्टेप नंबर थ्री की, और स्टेप नंबर थ्री जो है उसमें चैट ओनली इन English करना है। जब भी आप लोग फेसबुक यूज करते हैं, फेसबुक पे आप लोग चैटिंग तो करते ही होंगे, Whatsapp यूज करते हैं, Whatsapp पे आप लोग चैटिंग तो करते ही होंगे। जब भी आप लोग चैट करें फेसबुक पे या Whatsapp पे, तो आप सिर्फ और सिर्फ English में ही चैट करें, ठीक है। इसके अलावा आप लोग एक काम और कर सकते हो कि जो भी आप लोग चैट करोगे या फिर उस तरफ से जो भी मैसेज आएगा वो आपको कम से कम इतना तेज़ पढ़ लेना है कि आपके कानों को तो सुनाई दे। जैसे कि क्या होगा कि दो फायदे होंगे, एक तो आपकी रीडिंग स्किल मजबूत हो जाएगी, दूसरी आपकी जुबान पे सेंटेंसेस चढ़ जाएंगे, जिससे जब भी आप नेक्स्ट टाइम बोलोगे किसी से English तो आपके जुबान से तुरंत ही सेंटेंस निकल आएगा। इसके अलावा गाइस, कई लोग आप में से सोच रहे होंगे मैं चैटिंग किससे करूं, कोई भी पार्टनर ही नहीं है। तो पार्टनर ढूंढने के लिए मैं आपका एक फ़ायदा करवा सकता हूं, लेकिन आपको वीडियो लास्ट तक देखना होगा, ठीक है। तो जब भी आप लोग फेसबुक पे या Whatsapp पे रहते हैं तो आप लोग सोचते हैं कि कोई मिल जाए, आप समझ गए होंगे कि कोई मिल जाए क्या है, तो उसके लिए मैं आपका फ़ायदा करवा सकता हूँ इस वीडियो के लास्ट में। अब बढ़ते हैं और अब हम आ चुके हैं स्टेप नंबर फोर पे। मैं आपको बताता हूँ स्टेप नंबर फोर क्या है। स्टेप नंबर फोर में है लिसन English, यानी कि आपको English सुनना है। तो जब भी आप English सुनने की बात करते हैं तो आपके दिमाग में वो टीचर्स आते होंगे जिन्होंने आपको सजेस्ट किया हुआ है कि English में मूवीज़ देखिए, English में न्यूज़ सुनिए, English में न्यूज़ देखिए। इसके अलावा कई टीचर्स ऐसे भी होते हैं जो कि आपको सजेस्ट कर देते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई की कमेंट्री सुनिए। गाइस, डब्ल्यू डब्ल्यू ई की कमेंट्री इतनी स्पीड में होती है, इतनी फास्ट होती है कि आपके कुछ भी समझ में नहीं आएगा अगर आप बेसिक और इंटरमीडिएट लेवल पे हैं। अगर आप एडवांस लेवल पे हैं तो आपको डब्ल्यू डब्ल्यू ई की कमेंट्री जरूर सुननी चाहिए, क्योंकि वो लोग इतना स्पीड में इतनी अच्छी English बोलते हैं कि आपकी एडवांस लेवल की English भी बहुत ज़्यादा एडवांस हो जाएगी। इसके अलावा अब मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आपको आखिर सुनना क्या है, आप कहाँ से English सुनोगे। तो आपको सुनना है English में कार्टून देखने हैं, और वो जो कार्टून जब आप English में देखोगे तो वो जो कार्टून होंगे वो बहुत ही सिंपल लैंग्वेज बोलते हैं। आप कार्टून देखना शुरू कीजिए जो कि English लैंग्वेज में हो। इसके अलावा आप इंडियंस लोगों की कॉन्वर्जेशन सुनिए, इंडियंस लोगों की स्पीच सुनिए। इंडियंस लोगों की जो स्पीच होती है वो बहुत ही ग्रामेटिकली बहुत ही अच्छी होती है, क्योंकि इंडियंस जो होते हैं grammar में बहुत ही अच्छे होते हैं। और इसके अलावा आपको मैं एक चीज़ और सजेस्ट करूंगा कि आप ग्रुप्स को ज्वाइन कीजिए, English की प्रैक्टिस के लिए ग्रुप्स को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आप लोगों की English में जो कॉन्वर्जेशन होता है, English में कॉन्वर्जेशन कीजिए, स्पीच सुनिए, वो छोटे-छोटे से क्लिप्स भेजते हैं वो सुनिए, आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा, ठीक है। तो वो मैं आपको बताऊंगा कि आपको ग्रुप कैसे ज्वाइन करना है, वो वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। इसके बाद में आप बात करते हैं पॉइंट नंबर यानी कि स्टेप नंबर फिफ्थ की। तो स्टेप नंबर फिफ्थ में Speak English. अब आपको English बोलना है तो आप English बोलने के लिए दो तीन काम कर सकते हो। पहला काम, आप कहीं भी जा रहे हो, कहीं पे भी बैठे हो, वहाँ पे आप English बोलना शुरू कीजिए, ठीक है। आप English बोलिए। जैसे कि मैं अभी बैठा हूँ यहाँ पे रोड के किनारे ही बैठा हूँ, थोड़ा सा दूर पे हूँ, तो मैं क्या देख रहा हूँ कि एक ट्रक जा रहा है, तो मैं अभी English बोलूँगा अ ट्रक इज़ गोइंग, ठीक है। उसके बगल से एक मोटरसाइकिल जा रही, जा रही है, तो a motorcycle is passing to the truck. तो इस तरीके से मैं English बोलूँगा। ये तो पहला स्टेप हो, पहला पॉइंट हो गया। अब मैं दूसरे पॉइंट की बात करता हूँ। दूसरे पॉइंट में आप किसी ऐसे व्यक्ति को ढूंढ लीजिए जो कि आपको English में सुनना चाहता हो, आपसे English में बात करना चाहता हो। तीसरे पॉइंट की अगर बात करें तो तीसरा पॉइंट जो है, आप ग्रुप्स को ज्वाइन कीजिए, Whatsapp ग्रुप्स को ज्वाइन कीजिए, जहां पे आपको वॉइस मैसेज सेंड करने का मौका मिलता है और वहां से आपको वॉइस सुनने का भी मौका मिलता है, आप वहां पे चैटिंग भी कर सकते हो। अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि कैसे आप ग्रुप को ज्वाइन करोगे। ये आप जो वीडियो देख रहे हो ना यहाँ पे स्क्रीन पे, ये वाला, इसमें जिसमें लिखा हुआ है कि ग्रुप कैसे ज्वाइन करें, ये आप देख सकते हो। तो इस वीडियो पे क्लिक कीजिए, आपको ग्रुप पे ज्वाइन करना मैं सिखा दूंगा, ठीक है। और यहीं से जा कर के आप किसी पार्टनर को भी ढूंढ सकते हो जो कि आपकी फीमेल भी हो सकती है, यानी कि लड़की भी हो सकती है, विदेशी भी हो सकती है, फॉरेन की भी हो सकती है, अपने इंडिया की भी हो सकती है। तो आप इस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ से नहीं जा पा रहे हो तो आपके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से भी आप देख सकते हो। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।